Hey guys, welcome back to my channel drama series. Part two तक की कहानी आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि बेकू हेमी को कहता है, अगर मैं बेसबॉल नहीं छोड़ता तो क्या हमारी लाइफ अलग होती? तो हेमी ये सब सुनकर बेकू को ही देखने लगती है। तो बेकू कहता है, मैंने तुमसे कुछ पूछा, अगर मैंने बेसबॉल नहीं छोड़ा होता तो क्या हमारी लाइफ कुछ और होती? तो हेमी कहती है, ऐसा कुछ भी नहीं होता, हमारी लाइफ में कुछ भी नहीं बदलता, जैसे हम आज दोस्त हैं वैसे हम पहले भी दोस्त ही रहते, अगर तुम बेसबॉल नहीं भी छोड़ते तो हमारी लाइफ में कुछ भी नहीं बदलता। और हेमी ये कहकर वहाँ से चली जाती है। तो बेकू को बहुत ही बुरा लगता है। आगे बेकू घर जाता है और घर जाकर अपनी पुरानी चीज़ों को देखकर इमोशनल हो जाता है, क्योंकि जब हाई स्कूल में बेकू बेसबॉल खेलता था तो हेमी उसकी मैनेजर हुआ करती थी और हेमी ही उसके सारे कामों को किया करती थी और उसे हमेशा सपोर्ट भी किया करती थी। और बेकू हमेशा उसे टीस किया करता था, पर हेमी कभी भी उसकी बातों का बुरा नहीं मानती थी। तो बेकू ये सब याद करके पूरी तरह इमोशनल हो जाता है कि तभी एक पास्ट की स्टोरी दिखाई जाती है 2002 की, जब बेकू बेसबॉल खेल रहा होता है और वो उसका आखिरी बेसबॉल होता है। तो बेकू बेसबॉल खेल रहा होता है और वो बहुत ही अच्छे अच्छे रन बना रहा होता है कि तभी बॉल उसके हाथ में आकर लग जाती है, जिससे उसे बहुत ही दर्द होता है और वो पूरी तरह दर्द से कहराने लगता है और जमीन पर गिर जाता है। तो उसके सारे दोस्त उसे देखने के लिए आते हैं और इधर हेमी बेकू की ऐसी हालत देखकर पूरी तरह परेशान हो जाती है। आगे डॉक्टर बेकू को बताते हैं कि उसके हाथ की कंडीशन बहुत ही खराब है और वो दोबारा बेसबॉल नहीं खेल सकता, पर बेकू ये बात किसी को भी नहीं बताता और वो सीधा बेसबॉल छोड़ देता है। तो हेमी बेकू को बहुत समझाने की कोशिश करती है कि वो बेसबॉल ना छोड़े, पर बेकू उल्टा उस पर ही गुस्सा करके वहाँ से चला जाता है। आगे बेकू हेमी का दिया हुआ पेपर कौन देखता है जो हेमी ने उसके लिए बनाया था जब उसे चोट लगी थी। तो बेकू उसे देखकर खूब रोता है। जब बेकू उस पेपर कॉन को पढ़ता है तो सारे पेपर कॉन में हेमी ने उसके लिए कुछ मैसेज लिखा हुआ होता है। तो बेकू ये सब देखकर पूरी तरह रोने लगता है और कहता है वो इतना बड़ा गधा कैसे हो सकता है, अगर उसने बेसबॉल से गिव अप नहीं किया होता और वो थोड़ी कोशिश करता तो शायद आज उसकी लाइफ कुछ और होती। और बेकू ये सब कहकर खूब रोता है और कहता है मुझे वापस जाना है। कि तभी वहाँ पर मिस्टीरियस आदमी की एंट्री होती है और कहता है तुम वापस जाना चाहते हो, मैं इसमें तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ। तो बेकू कहता है सच में प्लीज़ मुझे वहाँ वापस भेज दो, मैं इस तरह गिव अप नहीं करना चाहता। तो वो मिस्टीरियस आदमी कहता है ठीक है मैं तुम्हें पास्ट में भेज तो दूंगा, लेकिन उसके बदले तुम्हें ये बॉल मुझे देनी होगी। तो बेकू कहता है ठीक है। आगे वो मिस्टीरियस आदमी बेकू को वही दवाई देता है और कहता है इसके आगे क्या करना है तुम्हें तो पता है ना। और वो मिस्टीरियस आदमी ये कहकर वहाँ से चला जाता है। आगे बेकू उस दवाई को पी लेता है और कुछ मंत्र बोलता है जिससे वो सीधा पास्ट में उसी जगह पर पहुंच जाता है जिस दिन उसका मैच हो रहा होता है। तो बेकू वहां पहुंचकर बहुत खुश होता है और कहता है ये मौका मैं अपने हाथ से जाने नहीं दूंगा, इस बार मैं अपने हाथ पर चोट लगने नहीं दूंगा और ना ही मैं हेमी को अपसेट होने का एक भी मौका दूंगा। आगे बेकू बहुत ही खुशी खुशी से बेसबॉल खेलता है, पर उसकी किस्मत यहाँ पर भी उसे धोखा दे जाती है। इस बार उसके हाथ में चोट नहीं लगता बल्कि पैर में चोट लगता है, जिससे बेचारा पूरी तरह दर्द से कहराने लगता है और प्ले ग्राउंड में गिर जाता है। तो सारे दोस्त उसे इस तरह देखकर पूरी तरह घबरा जाते हैं और इधर हेमी बेकू की ऐसी हालत देखकर टेंशन में आ जाती है। आगे हेमी हॉस्पिटल में होती है और वही पेपर कौन बना रही होती है और भगवान से प्रे कर रही होती है कि बेकू को कुछ भी ना हो। कि तभी उधर से नर्स बेकू का नाम बुलाती है तो हेमी देखने के लिए जाती है कि बेकू वापस आया कि नहीं। कि तभी उसे याद आता है कि उसने तो ग्लव्स बेंच पर ही छोड़ दिया है। तो हेमी उसे ढूंढने के लिए वहां पर जाती है पर वो वहां पर नहीं रहता, तो वो बहुत ही परेशान हो जाती है कि तभी वहां पर जी वॉन की एंट्री होती है और जी वॉन उसे वो ग्लव्स देता है और कहता है ये ग्लव्स लगता है तुम्हारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हेमी कहती है हाँ ये मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और हेमी जी वॉन के सामने बेकू की तारीफ करने लगती है। तो जी वॉन ये सब देखकर कहता है तुम जैसा बता रही हो शायद वो प्लेयर भी वैसा ही हो। और जी वॉन ये कहकर वहां से चला जाता है और यहीं पर हेमी और जी वॉन की पहली मुलाकात होती है कि तभी उधर से बेकू आता है। तो हेमी बेकू से पूछती है डॉक्टर ने क्या कहा, कुछ ज्यादा सीरियस तो नहीं है? तो बेकू हेमी को कुछ भी नहीं बताता और कहता है कुछ भी नहीं हुआ, सब कुछ ठीक है, बस छोटी मोटी चोटें लगी हैं जो ठीक हो जाएगी। तो हेमी ये सब सुनकर बहुत खुश हो जाती है। आगे बेकू घर में रहता है और वो सोचता है वो पास्ट बिल्कुल भी नहीं बदल पाया। पिछली बार उसे हाथ में चोट लगा था जिस वजह से उसे बेसबॉल से गिव अप करना पड़ा और इस बार उसे पैर में चोट लगा है और डॉक्टर ने उसे साफ साफ बताया है कि अगर उसने बेसबॉल खेलने की कोशिश की तो उसके जान को भी खतरा हो सकता है। पर बेकू हार नहीं मानता और कहता है चाहे मैं अपनी चोट नहीं बदल पाया तो क्या हुआ, लेकिन मैं हार नहीं मानूंगा और ना ही मैं बेसबॉल से गिव अप करूंगा। अगले दिन बेकू के सारे टीम मेंबर्स बहुत ही परेशान रहते हैं क्योंकि बेकू को चोट लग गई होती है और उनके टीम में ऐसा कोई प्लेयर नहीं होता जो बेकू के इतना अच्छा खेल सके। कि तभी वहाँ पर बेकू आता है और सबको चीयर अप करता है और कहता है मुझे छोटी सी चोट लगी, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं बेसबॉल से गिव अप कर रहा हूँ, तुम लोग अपनी प्रैक्टिस करो, जैसे ही मैं ठीक हो जाऊंगा वैसे ही मैं वापस आ जाऊंगा। कि तभी उधर से उन लोगों के टीचर आते हैं और टीचर उन लोगों को कहते हैं आज तुम लोगों का एक नया कोच आया है और आज से यही कोच तुम लोगों के टीम को संभालेंगे। और वो कोच कोई और नहीं बल्कि जी वॉन होता है। तो जी वॉन सारे टीम मेंबर्स से अच्छे से बात करता है और कुछ टीम मेंबर्स को अपने टीम से बाहर निकाल देता है। और जी वॉन जितने टीम मेंबर्स को निकालता है उसमें जूते, चानवुक और बेकू भी शामिल होते हैं। तो सारे टीम मेंबर्स इस बात का विरोध करने लगते हैं कि वो ऐसे कैसे उन लोगों को टीम से निकाल सकते हैं, आखिरकार उन लोगों की क्या गलती है। तो जीवन कहता है तुम लोग अच्छा नहीं खेल रहे इसलिए मैं तुम लोगों को टीम से निकाल रहा हूँ। तो बेकू इस बात पर स्टैंड लेता है और कहता है अगर हम आपके ऑर्डर को नहीं मानेंगे तो क्या आप ये जॉब छोड़ देंगे? तो जीवन कहता है मैं ऐसा क्यों करूंगा, बल्कि मैं तो ये टीम ही बंद कर दूंगा। तो बेकू ये सब सुनकर शॉक्ड हो जाता है क्योंकि पास्ट में जब वो जीवन से पहली बार मिला था वो इस तरह नहीं मिला था और बेकू जीवन का ऐसा चेहरा देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है। आगे जो तेहेमी को बताता है कि हमारे जो नए कोच हैं वो बेकू को हमारे टीम से निकालना चाहते हैं, तो हेमी जैसे ये सुनती है तो उसका गुस्सा तो सातवें आसमान पर पहुंच जाता है और वो गुस्से से जीवोन के कैबिन में जाती है और कहती है, आपकी हिम्मत कैसे हुई इतने अच्छे प्लेयर को अपने टीम से निकालने की, आपको नहीं पता कि बेकू कितना अच्छा खेलता है। और हेमी जीवोन पर बरसने लगती और उसे अंकल अंकल कहकर बुलाने लगती है। तो जीवोन कहता है, मैं इतना भी बुढ़ा नहीं हूँ जो तुम मुझे अंकल बुलाओ, तुम मुझे कोच या सर बुला सकती हो। तो हेमी ये सुनकर उसे ही देखती रह जाती है। तो जीवोन कहता है, तुम जिस प्लेयर की बात कर रही हो मुझे भी पता है वो प्लेयर बहुत ही अच्छा है, लेकिन उसके पैरों में चोट लगी है और मैंने डॉक्टर से कंसल्ट किया है और डॉक्टर ने मुझे बताया है कि अगर उसने दोबारा खेलने की कोशिश की तो उसके लिए ये खतरनाक हो सकता है। क्या तुम्हारे प्यारे दोस्त ने तुम्हें ये नहीं बताया? तो हेमी ये सब सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और कहती है, चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन अगर आपने बेकू को अपने टीम से निकाला तो आप एक नंबर के लूजर कोच होंगे जिसे ये भी नहीं पता कि किसे अपने टीम में रखना है और किसे नहीं। और हेमी जीवोन को ही दस बातें सुनाकर वहां से चली जाती है। तो जीवोन हेमी की बातों को सुनकर बिल्कुल भी बुरा नहीं मानता, उल्टा उसकी बातों को सुनकर हंसता है। वेल जीवोन को देखकर लगता है कि उसे हेमी से पहली ही नज़र में प्यार हो गया है। आगे हेमी बेकू से पूछने जाती है, क्या कुछ ऐसा है जो तुम मुझे बताना भूल गए हो और जो तुम मुझे बताना चाहते हो? तो बेकू उसे कुछ भी नहीं बताता और चुपचाप बात को टालकर वहां से चला जाता है। तो हेमी भी इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती। आगे सारे क्लास टीचर बेकू, जूते और चान वुक को मार मार कर पढ़ाते हैं, क्योंकि पहले तो वो बेसबॉल के टीम मेंबर्स थे जिस वजह से वो लोग उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते थे, लेकिन अब वो बेसबॉल के टीम मेंबर्स नहीं हैं, जिस वजह से सारे क्लास टीचर उन लोगों को मार मार कर पढ़ाते हैं। तो बेचारों की तो हवा ही टाइट हो जाती है, क्योंकि उन लोगों को कभी भी इस तरह ट्रीट नहीं किया गया होता है, क्योंकि वो लोग पढ़ाई में पूरी तरह भुसकोल होते हैं पर स्पोर्ट्स में नंबर वन होते हैं, जिस वजह से सारे टीचर उसकी पढ़ाई पर नहीं बल्कि उसके स्पोर्ट्स पर ध्यान देते थे। लेकिन अब तो वो लोग टीम मेंबर है ही नहीं, जिस वजह से उन लोगों की तो सामत ही आ जाती है और बेचारे को मजबूरन बहुत सारा पढ़ना पड़ता है। आगे उन तीनों की हालत एक कुत्ते की तरह हो जाती है और वो तीनों परेशान होकर रेस्टोरेंट आते हैं। तो वहाँ पर जूजिन वुक के कुछ मांगने से पहले ही उसके सामने उसका सारा सामान लाकर रख देती है। तो वुक ये सब देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है। आगे वुक को भूख लगी होती और बेचारा अपने मुंह से खाने का नाम ले ही रहा होता है कि तभी वहाँ पर जूजिन आकर उसके सामने खाना रख देती है। तो वुक उसका हाथ पकड़ लेता है और अपने हाथ से उसके बालों को हटाता है और उसका चेहरा देखता है। तो वुक उसके चेहरे को देखकर उसे ही देखता रह जाता है। तो इधर बेकू और जूते वुक की ऐसी हरकत को देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और जूजिन भी अपना हाथ छुड़ाकर वहाँ से चली जाती है। आगे चेरी, हेमी और रेस्टोरेंट वाले अंकल वो तीनों मिलकर उन तीनों को चेयर अप करने की कोशिश करते हैं। तो बेकू ये सब देखकर बहुत ही खुश होता है। आगे हेमी सारे लोगों को डांट डांट कर पढ़ाती है ताकि उन लोगों के एग्जाम में अच्छे मार्क्स आ सके। तो वो सारे लोग हेमी के डर से पढ़ाई करते हैं, लेकिन बाद में बेचारे सो जाते हैं। तो हेमी उन लोगों को इस तरह सोता हुआ देखकर स्माइल करती है और उसके बाद वो हेमी बेकू के स्टोर रूम में जाती है। तो वहाँ पर हेमी को अपने कुछ सामान मिलते हैं जो उसने बेकू को दिया होता है।
तो हेमी वो सब सामान देखकर बहुत खुश हो जाती है कि तभी वहाँ की लाइट चली जाती है और हेमी पूरी तरह डर जाती है। कुछ देर बाद वहाँ पर बेकू भी आ जाता है और हेमी से पूछता है, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? तो हेमी कहती है, ऐसे कोई डरा कर आता है, तुम्हें पता है मैं कितना डर गई थी। कि तभी वो दरवाज़ा बंद हो जाता है। तो बेकू दरवाज़ा खोलने की बहुत कोशिश करता है पर वो दरवाज़ा नहीं खुलता। तो हेमी कहती है, उन लोगों को आवाज़ लगाओ, बाहर से वो लोग खोल देंगे। तो बेकू कहता है, लेकिन वो लोग तो जा चुके हैं। तो हेमी कहती है, वो लोग कब गए, वो लोग तो अभी सो रहे थे। तो बेकू कहता है, उन लोगों को नींद आ रही थी इसलिए वो लोग घर चले गए। तो हेमी कहती है, अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से कैसे बाहर निकलेंगे? तो बेकू कहता है, यहाँ पर एक खिड़की है लेकिन ये भी सुबह ही काम करेगी, हमें रात इसी स्टोर में गुजारनी होगी। तो हेमी ये सब देखकर परेशान हो जाती है। तो बेकू कहता है, वैसे भी ये दरवाज़ा अभी तो खुलने वाला नहीं, तो मैं जाकर सो जाता हूँ, मुझे बहुत नींद आ रही है। तो हेमी कहती है, तुम सोओगे नहीं, तुम पढ़ाई करोगे। और हेमी पूरी रात बेकू से पढ़ाई करवाती है और उससे ढेर सारे क्वेश्चन भी पूछती है। तो बेकू सारे क्वेश्चन का सही सही जवाब देता है और इसी तरह पूरी रात गुजर जाती है और वो लोग वहीं पर सो जाते हैं एक दूसरे के कंधे पर अपना सर डाल के। आगे उन लोगों का टेस्ट होता है और उसके बाद उन लोगों के टेस्ट का रिजल्ट आता है। तो बेकू को 81 मार्क्स मिले हुए होते हैं। तो बेकू ये सब देखकर खुश हो जाता है और सबको अपने मार्क्स दिखाता है। तो हेमी भी बेकू का इतना अच्छा मार्क्स देखकर बहुत खुश होती है। आगे हेमी घर जा रही होती है तो वो रास्ते में बेकू को कहीं जाते हुए देखती है। तो हेमी बेकू का पीछा करती है तो उसे पता चलता है कि बेकू अपना पैर ठीक करने के लिए थेरेपी कर रहा है, वो भी हार्ड हार्ड, और उसे थेरेपी करते टाइम बहुत ही दर्द हो रहा है लेकिन वो गिव अप नहीं कर रहा। तो हेमी बेकू को इतना दर्द में देखकर रोने लगती है। आगे बेकू प्रैक्टिस कर रहा होता है बेसबॉल की कि तभी वहाँ पर हेमी आती है और बेकू को कहती है, मुझे पता है तुम्हें ये सब करने में बहुत ही तकलीफ हो रही है, प्लीज़ अपने इस बेसबॉल को छोड़ दो, तुम्हारे जान से ज़्यादा इंपॉर्टेंट बेसबॉल नहीं है, तुम बेसबॉल के बिना जी सकते हो पर अपने पैर के बिना नहीं, प्लीज़ यहीं पर अपना बेसबॉल छोड़ दो। पर बेकू छोड़ने से मना कर देता है और कहता है, मैं बेसबॉल के बिना नहीं जी सकता, चाहे कुछ भी हो जाए मैं अपने पैर को ठीक करके रहूंगा। वैसे तुम तो मेरी मैनेजर हो ना, तुम्हें अपने टीम को सपोर्ट करना चाहिए और उन्हें आगे बढ़ने की सलाह देनी चाहिए, ना कि उसे छोड़ने की। और बेकू ये कहकर वहाँ से चला जाता है। तो हेमी को बेकू की बातें सुनकर बहुत ही बुरा लगता है और वो डिसाइड कर लेती है कि अगर बेकू गिव अप नहीं कर रहा तो वो क्यों गिव अप कर रही है। और हेमी बेकू को सपोर्ट करती है और उसे चीयर अप करने की कोशिश करती है। आगे एक गेम हो रहा होता है तो बेकू कहता है चलो साथ में देखें। आगे वो दोनों गेम देखने के लिए भीड़ के बीच में जमा हो जाते हैं जहाँ पर ढेर सारे लोग गेम दे रहे होते हैं और हेमी और बेकू भी गेम देखकर खूब एक्साइटेड होते हैं और बहुत ही इंजॉय भी कर रहे होते हैं। तो बेकू इसी मौके का फायदा उठाकर हेमी से अपने दिल की बात करने की कोशिश करता है, पर ज्यादा शोर होने की वजह से हेमी बेकू के दिल की बात नहीं सुन पाती। आगे कोरिया टीम जीत जाती है तो सारे लोग खुशी के मारे उछलने लगते हैं और बेकू और हेमी भी उछलने लगते हैं कि तभी उन दोनों को एक आदमी से धक्का लग जाता है और वो दोनों नीचे गिर जाते हैं। और एक्सीडेंटली इन दोनों का पहला किस हो जाता है और ये दोनों एक दूसरे को देखते ही रह जाते हैं। और यहीं पर पार्ट थर्ड खत्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें।